Maa Ki Baatein, श्री सुरेन्द्रनाथ सरकार से वार्तालाप। और एक बार अन्य चार भक्तों के साथ मैं जयराम बाटी गया। सोचा था कोयलपाड़ा मठ से ऐसे समय में चला जाए कि दिन ढलने के पहले ही माँ के घर पहुंच जाए। साथ में उसी ओर का एक कूली भी था। रास्ता मेरा जाना पहचाना था, लेकिन माँ के घर के करीब जाकर मैंने देखा कि रास्ता भटक गया हूँ। किसी तरह रास्ता नहीं मिल रहा था। इस ओर का कूली भी भ्रमित हो गया था। धीरे धीरे रात हो गई। सब साथी भी दिग्भ्रमित हो गए। हम सब तब तक थक चुके थे। क्या करें? एक बांस के जंगल में मैं कंबल बिछाकर बैठ गया। माँ के प्रति बड़ी नाराजगी हुई। माँ, क्या केवल हम लोग ही तुम्हें खोजेंगे और तुम कुछ नहीं देखोगी? इसी समय देखा कि राजबिहारी दादा और हेमेंद्र लालटेन लेकर आ पहुंचे। इतनी रात में उस रास्ते पर उन लोगों को देखकर अत्यंत आश्चर्य हुआ। उन लोगों ने कहा, हम लोग इस ओर आएंगे ऐसी कोई बात ही नहीं थी, भाग्य से इस रास्ते पर आ गए। माँ को दर्शन और प्रणाम करने के बाद उन्होंने पूछा, हाँ बेटा, लगता है तुम लोगों को बहुत भटकना पड़ा है। मैं, हाँ माँ, रास्ता भटक गए थे। तब माँ के लिए नया मकान बन रहा था। पूर्वोक्त दोनों ब्रह्मचारी इस काम में खूब व्यस्त रहते थे। श्री हट्ट से दो भक्त आए थे। उनमें से एक अरुणाचल के दयानंद स्वामी के भक्त थे। वे उसको प्रहलाद का अवतार कहकर अपने भक्तों के बीच इस बात का प्रचार करते। मैं उन दोनों भक्तों को माँ के पास ले गया। उनके प्रणाम करने के बाद मैंने माँ से कहा, माँ, अरुणाचल में दयानंद नाम के एक साधु स्वयं को अवतार कहते हैं। यह उनका ही भक्त है। वे कहते हैं कि यह प्रहलाद है। माँ ने हंसकर कहा, अच्छा, अवतार है। इस बार माँ ने इन दोनों भक्तों को दीक्षा दी। मैंने एक और साधु का नाम लेकर कहा कि उन्होंने भी बहुत लोगों को दीक्षा दी है। माँ ने कहा, वे लोग बहुत कुछ व्यवसायी साधु हैं, पर बात क्या है जानते हो? इससे भी उपकार होगा। मनुष्य तो कुछ करता नहीं, पर इनकी बात मानकर थोड़ा बहुत तो भगवान का नाम लेगा। आंतरिकता होने पर आखिर में क्रम से यही आ जाएंगे। देख नहीं रहे हो, इस समय तारक ब्रह्म नाम चारों ओर फैल रहा है। थोड़ा सा भी सार रहने से कोई भी अछूता नहीं रहेगा। हमारे चारों साथियों को माँ ने दीक्षा दी। उनमें से एक अल्पवयस्क लड़के को दीक्षा के उपरांत माँ ने कहा, एक सौ आठ बार जप करना। इस पर वह संतुष्ट नहीं हुआ। उसकी इच्छा हजार लाख बार जप करने की थी। Maa ने थोड़ा मुस्कुराते हुए कहा, अभी तो इच्छा कर रहे हो, ठीक है, पर तुम ऐसा नहीं कर पाओगे। तुम लोगों को कितना काम करना पड़ता है। अधिक कर सको तो अच्छा ही है। एक दिन Maa की पूजा करने के लिए मैं कुछ कमल के फूल ले गया था। Maa ने कहा, कुछ सिंह वाहिनी को दे आओ और कुछ रख जाओ। एक भक्त ने कहा, सब फूलों से आपके चरणों की पूजा करूँगा। Maa, अच्छा, ऐसा ही होगा। यही तो मेरे पैर हैं और ऐसे बूढ़े पैरों की पूजा। मैंने Maa से कहा, Maa, ठाकुर कहते थे शुद्धा भक्ति ही सबका सार है। मुझे आशीर्वाद दो कि जिससे मुझे वही प्राप्त हो। पास ही और भी कई भक्त थे। Maa चुप रही। धीरे धीरे जब सभी चले गए तो Maa ने मुझसे एकांत में कहा, वह क्या सबको मिल पाता है? पर फिर भी तुम्हें प्राप्त होगा। Maa ने राधु से कहा, राधु, तुम्हारे बड़े भाई आए हैं, प्रणाम करो। मैंने सोचा यह क्या, मैं तो कायस्थ हूँ। साथ ही साथ यह बोध भी हुआ, Maa तो कभी मेरा अमंगल नहीं करेंगी। तब हम दोनों लोगों ने एक दूसरे को प्रणाम किया। एक दिन मेरी पांता भात खाने की इच्छा हुई तो जाकर Maa से मांगा। Maa ने कहा, जरा ठहरो, मैं मिर्च, काली मरीच और बड़ा तलकर लाऊं। तुम्हारे देश में अधिक मिर्च खाई जाती है। ग्रामोफोन के एक गाने की नकल करते हुए Maa बोली, बत्तीस मिर्ची से एक भी कम नहीं दूँगी। यह कहकर Maa खूब हंसने लगी। जयराम बाटी में एक दूसरे दिन Maa ने कहा था, बेटा, सारा दिन इतनी मेहनत करती हूँ, एक के बाद एक भक्त चले आ रहे हैं। इस शरीर से अब और सहन नहीं होता। ठाकुर से बोलकर राधु राधु कहकर मन को उस पर रखा है। मुझे लगा ठाकुर जैसे पानी पीऊंगा, तंबाकू खाऊंगा कहकर मन को बाह्य जगत में थोड़ा उतार कर रखते थे। यह भी वैसा ही है क्या? क्या Maa ने भी इतना कष्ट सहकर बहुजन हिताय शरीर को रखा है? विदा लेते समय मैंने कहा, Maa, मेरे समान तुम्हारे लाख लाख लड़के हैं, लेकिन तुम्हारे समान Maa मेरी कोई नहीं है। यह बात सुनकर सजल नेत्रों से मेरी ओर देखती हुई Maa स्नेहपूर्वक मेरी ठुड्डी का हाथ से चुंबन करने लगी।
एक बार श्री माँ की अस्वस्थता के बाद वायु परिवर्तन के लिए मैं उन्हें रांची लाने के लिए अनुरोध करने जयराम बाटी गया। उस समय चैत का महीना था। प्रस्ताव सुनकर माँ ने कहा, चैत महीने में कहीं नहीं जाया जाता और फिर शरत लेने आया था और इतने दिन प्रतीक्षा कर चला गया। जब कलकत्ता नहीं गई तो और कहीं कैसे जाऊं? इसी समय स्वामी केशवानंद की एक बहन की मृत्यु हो गई। मैंने माँ से कहा, माँ, बुढ़ापे में स्वामी केशवानंद की माँ को ऐसा शोक झेलना पड़ा, बड़े दुख की बात है। माँ बोली, शोक उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। माँ की बात सुनकर लौटते समय कोयलपाड़ा में मैं उनका दर्शन करने गया तो देखा उनमें शोक का कोई चिन्ह भी नहीं, वही हमेशा की तरह हंसी से भरा चेहरा। सोचा, स्वयं वशिष्ठ ऋषि को भी शोक झेलना पड़ा था, इस घर में मानो सब कुछ ही नया है। एक बार उद्बोधन के मकान में श्री राजेंद्र मुखोपाध्याय के साथ माँ का दर्शन करने गया। माँ को प्रणाम करने के बाद माँ ने हाथ जोड़कर ठाकुर से प्रार्थना की, ठाकुर, इनकी सभी वासना पूर्ण करो। मैंने कहा, यह क्या माँ, सभी वासना पूर्ण होने से तो कोई रास्ता नहीं है। मन में तो कितनी ही कुवासनाएं भरी पड़ी हैं। माँ ने हंसकर कहा, तुम लोगों को वैसा भय नहीं है। तुम लोगों को जैसी जरूरत होगी, जिससे मंगल होगा, ठाकुर वही देंगे। तुम्हारी जो इच्छा हो किए जाओ, भय क्या है, मैं तो हूं ही। जयराम बाटी में एक दिन भोर के समय घर के बाहर एक बछड़ा जोरों से चिल्ला रहा था। दूध दुहने के लिए उसे उसकी माँ से दूर बांध दिया गया था। चिल्लाना सुनकर माँ यह कहते कहते लपकी, आती हूँ बेटा, आती हूँ, मैं तुम्हें अभी खोल दूंगी, अभी खोल दूंगी, और जाकर बछड़े को खोल दिया। मैं अवाक होकर जगन माता की करुणामयी मूर्ति देखता रहा। इसी प्रकार पुकार पाने से ही तो जीव बंधन मुक्त होता है। श्री श्री माँ के अपार स्नेह, असीम करुणा और अनंत दया की बात लिखकर समझाने के लिए शब्द नहीं है। हम लोग उनके श्री चरणों का दर्शन, स्पर्शन और कृपा पाकर धन्य हुए हैं। कुलम पवित्रम जननी कृतार्था। शत शत भक्त उस पारस मणि के स्पर्श से सोना हो गए हैं।